नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका फिरसेक नई वीडियो में दोस्तों आज आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है कि बहुत सारे लोगों का ये जिग्यासा रहता है कि जेल में किस तरह का खाने मिलते हैं जेल का खाना क्या कोई बाहर का खा सकता है इस तरह का खाना होता है जिल में तो इन सारे सवालों का जवाब लेकर कि मैं आया हूं साथ ही मैं आपको बताने वाला हूं कि सबनम को जेल में किस तरह का खाना दिया जाता है क्या वो खाना जो है आम लोगों के लिए है क्या बाहर में उस तरह का खाना मिलता है यह सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलने वाला है जो लोग पहली वार हमारे चैनल पर आया है उनको अगर कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले नोटिफिकेशन की घंटी बजा ले ताकि आने वाल जैसे सोंबार मंगलवार हो तो आपको जो कह सकते हैं एक चावल डाल पापर एक सबजी मिलेगा उसके बाद वेडनस दे थर्सडे इस तरह से अंडे मिलेंगे उसके बाद फिर से दुबारा एक दिन मचली मिलेगा तो इस तरह से कुछ डिसाइड किया जाता है मैनुवल तो जिस तरह का जो मैनुवल होता है उसी तरह का खाना कह दिये लोग को दिया जाता है लेकिन अब बात करते हैं कि क्या वो जो खाना होता है यह आम लोग खा सकते हैं बाहर में असा मिलता है तो दोस्तों आम तोर पे यह जो जिस तरह का कोई भी मसाला का यूज किया हुआ नहीं रहता है यी एक दम सिंपल नमक खाल्दी के साथ मिलाया हुआँ खाना होता है जैनि की पूरी तरह से जिस तरह से हॉस्पिटल में खाना दिया जाता है उसी तरह से यह में भी दिया जाता है क्योंकि जेल प्रसासन पूरी तरह से ये चीज का खयाल लगती है कि किसी भी तरह से किसी भी कैदी का पेट खड़ाप ना हो स्वास्त ठीक रहे इसलिए उस तरह के खाने दिये जाते हैं तो पूरी तरह से ध्यान रखा जाता है कि किसी भी कैदी को किसी एक सबजी रहते हैं बस इसी तरह का खाना जो है वो सब्लम को भी दिया जाता है यानि नॉर्मल ही खाना जेल में जिस तरह के लोग होते हैं वो चाहे कोई भी क्यों नहों सब को जो है एक ही तरह का खाना दिया जाता है और यह खाना वो लोग सेम बनाते हैं कैदी बनाते हैं मुझे लगा आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे सवाल करते हैं, कि जेल में किस तरह के खाने होते हैं, किस तरह से लोग इसको खाते हैं, क्या बाहर लोग के लिए ये खाना होता है, तो ये सारे सवाल का जवाब आप लोगों को मिल गया हो जय हिन्द